हेलो एवरीवन, आज है इकतीस अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Ujjivan Small Finance Bank के बारे में। तैंतालीस रुपीस का शेयर है, तकरीबन डेढ़ परसेंट की तल मतलब कल हमें यहाँ पर तेज़ी देखने को मिली थी। पिछले एक महीने में अगर आप देखो तो दो परसेंट की गिरावट भी है। पैंतालीस से गिर कर गया था तकरीबन इकतालीस पे, फिर से यहाँ पर तेज़ी आई है और पिछले कुछ दिनों से ये तैंतालीस की रेंज में ही अटका है, ना ही तेज़ी है ना ही गिरावट है। पिछले ग्यारह दिन मतलब दिनों से ये हाल है, ना तेज़ी ना गिरावट, इसी रेंज पर है ये। बात करेंगे वीडियो में इसके बारे में और साथ ही साथ एक ब्रोकरेज हाउस से काफ़ी इंटरेस्टिंग कमेंट्री भी है, उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Ujjivan Small Finance Bank एक महीने में गिरावट है ज़रूर दो परसेंट की, छोटी सही लेकिन है, और एक साल में देखो तो लगातार की गिरा है। स्पेसिफिकली साठ रुपये के लेवल से अगर आप देखो तो लगातार गिरावट बनी है और जब भी अटेम्प्ट करे हर बार वो गिरावट में कन्वर्ट हुआ है। चालीस रुपये तक जाने ही वाला था लेकिन फिर से तेज़ी आ गई, अब फिर से कोई तेज़ी नहीं बन रही है। ये बिल्कुल वैसा ही है जैसा पैंतालीस रुपये के आसपास ये रहा था कुछ टाइम के लिए, फिर वापस गिर गया था। इस बार फोर्टी थ्री रुपीज़ के आसपास मतलब ये अटक रहा है, कहीं वापस फिर से गिर ना जाए, चांसेस ज़रूर है यहाँ पर। हालांकि पाँच साल का अगर हम ग्राफ देखें तो पंद्रह परसेंट की गिरावट है। ग्राफ इंटरेस्टिंग है, तेज़ी आई, मतलब पहले गिरावट आई, तेज़ी आई, फिर लंबे समय तक गिरावट थी। अगर आप देखो तो फोर्टी टू रुपीज़ के लेवल से लगातार गिरा था ये और चौदह रुपये पर गया था, भयंकर गिरावट थी। लेकिन उसके बाद एक बेहतरीन रफ्तार भी देखी, साठ रुपये के बाद से अब ये लगातार गिर रहा है और अगर आप इसका ग्राफ देखो तो नीचे की तरफ ही है, कहीं पर भी कोई सपोर्ट नज़र नहीं आ रहा है, कहीं पर भी सपोर्ट नज़र नहीं आ रहा है। और उसकी देखो वजह पता है क्या है कि बैंकिंग सेक्टर में मुझे लगता है कि अभी इमीडिएट बेसिस पे कोई तेज़ी मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ। रीज़न सिंपल सा है कि जो डिपॉजिट्स है ना वो धीरे धीरे बैंक्स में कम तो हो रहे हैं, मतलब जिस ग्रोथ से आने चाहिए उस ग्रोथ से नहीं आ रहे हैं। रीज़न ये कि लोग जो है ना वो पैसा इन्वेस्ट करना जान चुके हैं, सीख चुके हैं धीरे धीरे। जो भी सैलराइज पर्सन है जो अच्छा पैसा कमा रहा है वो अपना पैसा अब बैंक में रखने की जगह इन्वेस्ट करना ज़्यादा पसंद कर रहा है, चाहे वो म्यूचुअल फंड में कर रहा हो, चाहे वो stock market में खुद से कर रहा हो, चाहे वो प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर रहा हो, या फिर चाहे भैया वो मतलब वो अपने जो महंगे शौक़ है गाड़ी से लेकर मोबाइल तक उसको फुलफ़िल करने में कर रहा हो, कर ज़रूर रहा है ये। तो जो डिपॉजिट्स हैं वो डेफिनेटली उस तेज़ी से नहीं बढ़ रहे जिस तेज़ी से हमने डिपॉजिट्स कोविड के टाइम में बढ़ते हुए देखे थे लोगों के, ठीक है, उससे पहले भी हमने देखे थे जब नोटबंदी हुई थी, ठीक है, तब तो सारा पैसा बैंक में ही आ गया था। तो ये सारी चीज़ें थी उस टाइम पर। अभी अगर आप देखो तो वो सिनेरियो नहीं है। इवन एस बी आई के चेयरमैन की तरफ से भी स्टेटमेंट आया था कि अभी डिपॉजिट्स कम हो रहे हैं लेकिन आगे दो हज़ार अगले साल से ही वो बढ़ना शुरू हो जाएंगे। उनको लगता है कि बाज़ार गिरेगा तो लोग वापस यहाँ पर आना शिफ्ट हो जाएंगे, उनका ये मानना है। देखते हैं कि भाई बाज़ार गिरता है कि नहीं। लेकिन दिक्कत तो है। और जहाँ तक बात करें इसका कि वॉल्यूम से, तो सतहत्तर लाख से भी ज़्यादा के शेयर कल हमें यहाँ पर ट्रेड होते नजर आए हैं। ऑल टाइम हाई इसका सिक्सटी थ्री रुपीज़ का है, लो तकरीबन तेरह रुपये का है। मार्केट कैप आठ हज़ार पाँच सौ करोड़ के आसपास देखने को मिल रहा है। कंपनी के बारे में अगर हम बात करने जाए तो यहाँ पर Ujjivan Small Finance Bank को लेकर आई सी आई सी आई सिक्योरिटीज़ का इकतीस जुलाई को, ठीक है, बाई कॉल था और साठ रुपये का टारगेट दिया था। ध्यान से मतलब देखिएगा क्योंकि सरप्राइज इसी के अंदर छुपा हुआ है जो मैं आगे बात करूंगा। उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस में यहाँ पर इकतीस जुलाई, ठीक है, आई सी आई सी आई सिक्योरिटीज़ का बाई कॉल था, साठ रुपये का टारगेट था वहाँ पर। According to Money Control user sixty seven percent लोग कह रहे खरीदारी करो, तैंतीस परसेंट लोग कह रहे होल्ड करो, बेचने की बात कोई भी नहीं करे, मैं भी नहीं करूँगा, लेकिन मेरी खरीदारी की भी रिकमेंडेशन यहाँ पर नहीं है क्योंकि मुझे लगता है कि गिरावट तो, तो अभी और यहाँ पर गहरा सकती है। और जहाँ तक बाई कॉल था H I C I C I securities का जुलाई को, ठीक है, और जुलाई के लास्ट वीक में ही था, साठ रुपये का टारगेट था। लेकिन अभी रिसेंटली यही आई सी आई सी आई सिक्योरिटीज़ ने उनतीस अगस्त एक ही महीने में यहाँ पर टारगेट प्राइस साठ से पचास रुपए का कर दिया। हालांकि अभी भी कॉल तो भैया ऐड करने का ही है उनका, ठीक है, लेकिन जो पिछले महीने तक यहाँ पर बाय कॉल देकर साठ रुपए का टारगेट दे रहे थे, हालांकि एक एक महीने में कोई गिरावट नहीं आई, ठीक है, पैंतालीस रुपये मतलब दो परसेंट की ही गिरावट आई है, फोर्टी फाइव से ये फोर्टी थ्री पर आया है, ठीक है, कोई उतनी बड़ी गिरावट नहीं आई है, लेकिन टारगेट में बहुत बड़ी गिरावट आ गई इनके, ठीक है। तो ये भी एक अच्छा साइन नहीं होता, ठीक है, कि भले यहाँ पर ऐड खरीदारी करने की सलाह है, लेकिन जो टारगेट दे रहे थे पिछले महीने साठ रुपये का, आज वो पचास रुपये का टारगेट कर दिया इन्होंने। तो ये भी एक अच्छा साइन नहीं, ये भी कोई खरीदारी का साइन नहीं है। और जहाँ तक वैल्यूएशन के बारे में देखो, देखो कंपनी सस्ते वैल्यूएशन के ऊपर है, आप उससे इनकार तो नहीं कर सकते। सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स का पी रेशियो है, सेक्टर पी अट्ठारह का है, डेफिनेटली यह सस्ता है। और देखो खरीदारी के रिकमेंडेशन हंड्रेड परसेंट एनालिस्ट कह भी रहे हैं। मेरा क्या कहना है, है तो होल्ड करो, ठीक है, मेरी बेचने की सलाह यहाँ पर नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन फ्रेश बाइंग को लेकर जहाँ तक बात आती है, मुझे लगता है कि एक स्टेबल कहीं पर एक पोजीशन बननी चाहिए इसकी। जब तक वो नहीं बनती है, बेस नहीं बनता है, यहाँ पर जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। और जिस तरीके की कमेंट्री भी आई थी, इवन जब इनके रिजल्ट्स भी अभी हाल फिलहाल में आए थे फाइनेंशियल के, जब जून के नंबर्स भी आए थे, तीन सौ एक करोड़ का इनका प्रॉफिट था जो कि काफ़ी कम था, एक हज़ार सात सौ पचहत्तर करोड़ का रेवेन्यू था जो भी कम था, उस तरीके से ग्रो नहीं हुआ जिस तरीके से होना चाहिए था, ठीक है। और मैनेजमेंट की तरफ से ये भी कमेंट्री थी कि इनका जो आउटलुक जो पहले काफ़ी अच्छा था, उन्होंने थोड़ा सा कट डाउन भी करा हुआ था, यहाँ पर तकरीबन डेढ़ दो परसेंट का कम करा था इन्होंने। तो ये भी एक नेगेटिव साइन था यहाँ पर कि भैया कंपनी जो पहले इतना कह रही थी कि हम इतना प्रोजेक्ट करेंगे, बाद में जब इन्होंने रिजल्ट के साथ अपना प्रोजेक्शन बताया तो वो कम करके बताया यहाँ पर।
और जहाँ तक शेयर होल्डिंग के बारे में देखें तो प्रमोटर की होल्डिंग यहाँ पर है ही नहीं। Four point zero six percent mutual fund के पास है, three point twenty seven percent domestic के पास है, twenty four point sixty eight यहाँ पर एफ I लेकर बैठे हुए हैं। यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर के पास twenty five point forty four percent पर है और अदर पार्टी जो है वो forty two point fifty six percent का स्टेक यहाँ पर लेकर बैठे हुए हैं। ओवरऑल अगर मैं बात करूँ Ujjivan Small Finance Bank की, अगेन खराब बैंक नहीं है ये, लेकिन अगर आप इसका ग्राफ देख रहे हो लगातार गिर रहा है, नीचे की तरफ जा रहा है। भले ही वैल्यूएशन इसका सस्ता है, पी रेशो छः का है, तो मैं बता दूं कि पी रेशो जब आठ का था तब भी ये शेयर पचास रुपये के आसपास का था, इवन पैंतालीस रुपये के आसपास का था, लेकिन ग्राफ नीचे की तरफ ही गया है यहाँ पर। तो अभी भी मुझे लगता है कि कहीं पर भी एक सपोर्ट, एक बेस नहीं बन रहा है जो कि बनना चाहिए कुछ टाइम के लिए, और जब वो बनेगा तब खरीदारी के मौके यहाँ पर आपको ढूंढने चाहिए। ओवरऑल अगर आपके पास है तो होल्ड करो, बेचने की सलाह नहीं है। जहाँ तक बात आती है खरीदारी की, या तो चालीस रुपये के नीचे जाए तब खरीदारी के मौके हैं, या तो पैंतालीस रुपये का लेवल डिसाइसिवली ये तोड़ दे तब खरीदारी करके, मतलब मतलब तेज़ी वाला, तब खरीदारी के मौके यहाँ पर बनेंगे। तो ये दो लेवल जो है वो आपको ध्यान में रखने हैं कि वहीं पर मौके बनेंगे। या तो चालीस के नीचे जाए तो बाय ऑन डिप्स के मौके बनेंगे, पैंतालीस रुपये के ऊपर जाए तो खरीदारी का मौका यहाँ पर बन सकता है यहाँ पर। और अगेन अभी भी मैं लॉन्ग टर्म के लिहाज से मुझे अच्छा लगता है, लेकिन अभी भी शॉर्ट टर्म के लिहाज से यहाँ पर जो पेन है वो ख़त्म नहीं हुआ है। अभी भी कुछ और टाइम के लिए ये कंसोलिडेट कर सकता है इसी रेंज के आसपास, तो इस बारे में ध्यान रखिएगा। अगर आप बाई भी कर रहे हो तो आपका जो आउटलुक है वो दो तीन महीने का कतई नहीं होना चाहिए, वो कम से कम दो तीन साल का होना चाहिए, तो ही यहाँ पर आइएगा। क्योंकि मुझे लगता है, जैसे कि मैं अपने पिछले कुछ वीडियोज़ में बात कर रहा हूँ, कि आने वाले सात आठ दिन जो है वो डेफिनेटली थोड़े बहुत गिरावट के रहेंगे। बाद में जब फेस्टिवल्स जो शुरू हो जाएंगे तब एक तेज़ी भी आपको देखने को मिलेगी, लेकिन बाद में जब दिवाली ख़त्म होगा एक बड़े फॉल से बाजार गुजरेगा भी। तो ये मेरा मानना है, अगेन ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है। ये वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Ujjivan Small Finance Bank के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.